बाइसी अनुवंडल के अंतरगत बाइसी प्रखंड के पोस्ट कनहरिया के बैरिया गाउं के रहने वाले मुहमद रहमत पिता स्वर्गे मक्तूम के साथ अन्याय होने का मामला सामने आ रहा है पिरित ने कहा कि मैंने 116 डिसमिल जमीन जमावंदी कायम करने के लिए अंचला धिकारी प्रवीन कुमार वत्स को 63,000 रुपिय दिये थे परन्तु उन्होंने रुपिय लेकर भी मेरे साथ जालसाजी की है उन्होंने मेरा रुपिय ले लिया लेकिन 116 डिसमिल जमीन का जमावंदी कायम करने के स्थान पर हमें मात्र 63 डिसमिल जमीन की जमावंदी कर रसी थमादिया साथ ही उसमें अन्य लोगों का नाम भी जोड़ दिया गया जब अंचला दिकारिस से इस समन्ध में बात करने गये तो वो पूरी तरह नकार दिये उन्होंने अनमंडल पदा दिकारी को लिखित आवेदन देकर न्याय की गोहार लगाई क्या मामला है आपके साथ? मामला होता है अल्वड़ा होता है वार्स अवेदन Abstnym इसमें से जा है चिमेतार से लेकर हमते हो लेकर बात करकर समर्धान को अबड़ा की लगन इसका बीच में हमारी माई झशन सी जो है ऊधो मुखित में बेच लेते हुआ हमारा भाई झोर के चलाई उसमें जुर अधा कर दिया तो सीयागी एधर भी पैसा उधर भी पैसा। जेमने दार ही पैसा। जरकी मेरा सारा चीजँ है कलम चारी गया पर्लोट में जिए सारढ़ी है। इसमें फिर बटवारा कर लिया और मेरी भाय को जो है हमारा खाता में क्यों जो घुता दिया कि इसमें से जो है तिर सट हजार लुक या उसके बाद हमारी खाता में देखते हैं जो फीर दूसरी आदमी को सठा देथ मेरा सतेला भाय and वहार हमसे मुखित में वेच लिया unw इसलिए जो है उदर से हूय सीजिए कि जिमिदार से तरफ से पैसा लिया हमने से लिए इसका बीच में मेरा हाथ तुट गया, तो हम चले गए, पूर्णया, हाथ इलाज करने के लिए, उसके बाद हम ने घरवाली से जो है वह पैसा लाक रिके दिया उसको, केबूल का नीशे में दिया, हाथ उसके नहीं, केबूल का नीशे में, इस समस्या को लेकर कहा अवधन द